तो अभी हमारे जो google meet का ऐप है ना वो बिल्कुल परफेक्टली डाउनलोड हो रहा है और अभी हमें यहाँ पर जो है परसेंटेज भी दिखाई दे रहा है। हेलो एवरीवन, अगर आप आपके google meet के ऐप को डाउनलोड करने की कोशिश कर रहे हो आपके play store के ऐप से, लेकिन आप जैसे ही यहाँ पर जो है इंस्टॉल वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हो तो आपका जो google meet का ऐप है वो डाउनलोड नहीं हो रहा। तो आप कैसे इस प्रॉब्लम को ठीक करोगे वही मैं आपको आज के इस वीडियो में बताऊंगा। तो चलिए आज के इस कमाल के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, आप यहाँ पर देख सकते हो कि अभी तक हमारा जो ऐप है वो पेंडिंग ही दिखाई दे रहा है, लेकिन अभी हमारा जो google meet का ऐप है वो डाउनलोड नहीं हो रहा। तो अगर आपको भी ऐसा प्रॉब्लम आ रहा है तो फिर आपको क्या करना है, देखो सिंपली मैं आपको आज के इस वीडियो में चार से पांच ऐसी सेटिंग बताऊंगा जिन्हें करने के बाद डेफिनेटली आपका ये जो प्रॉब्लम है ये सॉल्व हो जाएगा और आपका जो google meet का ऐप है ना वो भी डाउनलोड हो जाएगा। तो अब मैं आपको बताता हूँ सबसे पहली सेटिंग जिसे करने के बाद ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा और google meet download हो जाएगा। तो अभी हमारी जो सबसे पहली सेटिंग है वो क्या है, उसके लिए सबसे पहले तो आपको इसे कैंसिल कर देना होगा। अब दोस्तों यहाँ पर हमारी जो पहली सेटिंग है वो बहुत ही सिंपल है। इसके लिए आपको क्या करना होगा, सिंपली आपको आपके फ़ोन में कुछ इस तरीके से स्क्रॉल करना होगा। जैसे आप स्क्रॉल करोगे तो बहुत बेसिक बेसिक सेटिंग है ये वाली, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट सेटिंग है। तो क्या करना है आपको, यहाँ पर आपको एक बार चेक कर लेना है कि क्या आपका मोबाइल डेटा ऑन है या फिर नहीं। मैक्सिमम लोगों का मोबाइल डेटा ऑन ही होगा। अब आपको यहाँ पर क्या करना है, अगर ऑफ होगा तो ऑन कर देना है। और आपको ये जो एरोप्लेन मोड दिख रहा है ना, या फिर कुछ फ़ोन में फ्लाइट मोड भी लिखा हो सकता है और एयर मोड भी लिखा हो सकता है, तो आपको इसे ऑन कर देना है। जैसे ही आप एरोप्लेन मोड को ऑन कर दोगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि आपका जो नेटवर्क है वो चला जाएगा। अब आपको यहाँ पर क्या करना है, अभी आपको ये जो एरोप्लेन मोड है इसे ऑफ कर देना है। इससे आपका जो नेटवर्क है वो रिफ्रेश हो जाएगा और इससे हो सकता है कि अगर कोई नेट से रिलेटेड दिक्कत हो तो ये सॉल्व हो जाएगी और आपका google meet का ऐप जो है वो डाउनलोड हो जाएगा। लेकिन अब दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको जो फोर्थ सेटिंग बताने वाला हूँ ना वो बहुत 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 ज़्यादा इंपॉर्टेंट सेटिंग है। तो उस सेटिंग को बिल्कुल भी मिस मत करना, क्योंकि उसी सेटिंग से डेफिनेटली आपका प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगा। तो अब मैं आपको बताता हूँ हमारी सेकंड सेटिंग। तो अब ये हमारी जो सेकंड सेटिंग है वो क्या है, देखो इसके लिए आपको सबसे पहले तो आपके फ़ोन की जो सेटिंग्स का ऐप होता है उसे ओपन कर देना है। सेटिंग ऐप को ओपन करने के बाद आपको कुछ इस तरीके से स्क्रॉल करना है और अभी आपको यहाँ पर एक ऑप्शन ढूंढ लेना है जिसका नेम होगा ऐप्स। तो आपको ऐप्स वाला ऑप्शन ढूंढ के इसे ओपन कर देना है। और हाँ, हो सकता है कि आपके फ़ोन में यहाँ पर ऐप्स ना लिखा हो, तो आपके फ़ोन में यहाँ पर जो है ना मैनेज ऐप्स लिखा होगा, तो आपको यहाँ पर मैनेज ऐप्स या फिर ऐप्स इनमें से कोई भी ऑप्शन आपको मिलेगा तो इसे ओपन कर देना है। जैसे आप इसे ओपन करोगे तब आपको दिखाई देगा मैनेज ऐप्स का ऑप्शन, और कुछ फ़ोन में तो ये बाहर ही होता है मैनेज ऐप्स। तो आपको मैनेज ऐप्स का जो ऑप्शन है ना इसे ढूंढ के ओपन कर देना है। जैसे आप ओपन करोगे मैनेज ऐप्स वाला ऑप्शन पे, तो अब आपको यहाँ पर क्या करना है, अभी आपको यहाँ पर जो है आपका जो गूगल play store है ना इसे ढूंढ लेना है, क्योंकि हमारे play store से ही हमारा google meet का ऐप डाउनलोड नहीं हो रहा। तो अभी हमें यहाँ पर जो है ना सर्च कर देना है play store.
तो ये आप देख सकते हो गूगल play store हमें दिखाई दे रहा है, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करोगे गूगल play store पे तो आप देख सकते हो बहुत सारे जो ऑप्शंस है वो हमें दिखाई दे रहे हैं। तो अब आपको यहाँ पर क्या करना है, अभी आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा जो कि होगा डेटा यूसेज का। तो आपको इस डेटा यूसेज वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको तीन से चार ऑप्शन दिखाई देंगे। तो आपको यहाँ पर क्या करना है, देखो अगर इन तीन या फिर चार ऑप्शन में से एक भी ऑप्शन ऑफ होगा ना तो फिर आपका जो गूगल play store है ना उसमें नेट नहीं जा रहा होगा और शायद इसी वजह से आपका जो google meet का ऐप है वो डाउनलोड ना हो रहा हो। तो आपको इन सभी को ऑन कर देना है। अब दोस्तों मैं आपको बता दूँ हमारी थर्ड सेटिंग जिससे कि ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो आज के इस वीडियो में हमारी जो थर्ड सेटिंग होने वाली है ना वो क्या है, तो अब आपको यहाँ पर क्या करना है, अभी आपको यहाँ पर सिंपली आपके फ़ोन में जो फाइल मैनेजर का ऐप होता है ना उसे ढूंढ के ओपन कर देना है। जैसे आप ओपन करोगे फाइल मैनेजर के ऐप को तो आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखाई देगा। अब आपको यहाँ पर क्या करना है, अभी आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा जो कि होगा ये वाला। तो आपको क्या करना है, ये जो फाइल्स का ऑप्शन है ना आपको इसे ढूंढ के ओपन कर देना है। जैसे आप ओपन करोगे फाइल्स वाले ऑप्शन पे तो अब आप यहाँ पर देख सकते हो कि आपको यहाँ पर सबसे ऊपर की तरफ एक ऑप्शन दिखाई देगा स्टोरेज का। तो बस आपको यहाँ पर इतना देख लेना है आपको कि क्या आपके फ़ोन में उतनी इनफ स्टोरेज है जितनी की चाहिए आपको google meet को डाउनलोड करने के लिए, और उससे भी ज़्यादा ही स्टोरेज आपके फ़ोन में होने चाहिए अवेलेबल, ऑलमोस्ट एक से दो जी बी तो एक्स्ट्रा होनी ही चाहिए। अब मैं आपको बता दूँ हमारे थर्ड सेटिंग का सेकंड पार्ट, जी हाँ दो, दो पार्ट थे इस वाली सेटिंग के। तो अब जो हमारा सेकंड पार्ट है वो क्या है, उसके लिए आपको आपका जो गूगल play store का ऐप होता है ना उसे ओपन करना है। जैसे आप play store को ओपन करोगे तो आपको बैक कर देना है और अब यहाँ पर आपको क्या करना है, अभी आपको यहाँ पर जो है सबसे पहले तो आपकी जो प्रोफाइल वाला आइकॉन होता है ना इस पर क्लिक करना है। अब जैसे आप प्रोफाइल पे क्लिक करोगे तो अभी आपको यहाँ पर एक बार देख लेना है कि आपने कौन से जीमेल आईडी से लॉगिन किया है और आपने जिस भी जीमेल आईडी को लॉगिन किया है ना उसको छोड़ के कोई दूसरी जीमेल आईडी से आपको लॉगिन करके देखना है और फिर आपका जो google meet का ऐप है ना वो डेफिनेटली डाउनलोड हो जाएगा। अब दोस्तों मैं आपको बता दूँ हमारी फोर्थ और बहुत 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 इंपॉर्टेंट सेटिंग जिससे कि डेफिनेटली हमारा जो google meet का ऐप है वो डाउनलोड हो जाएगा। तो अभी हमारी जो फोर्थ सेटिंग है ना वो क्या है, उसके लिए आपको सबसे पहले तो आपके फ़ोन की जो सेटिंग्स का ऐप है उसे ओपन करना है। जैसे आप आपके फ़ोन की सेटिंग के ऐप को ओपन करोगे तो आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखाई देगा। अब आपको यहाँ पर क्या करना है, अभी आपको सिंपली ऐसे स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा जो कि होगा ऐप्स वाला, या फिर कुछ कुछ फ़ोन में यहाँ पर जो है मैनेज ऐप्स भी मिल सकता है। तो आपको ऐप्स या फिर मैनेज ऐप्स इन दोनों में से एक ऑप्शन को ढूंढ के ओपन कर देना है। तो मेरे फ़ोन में यहाँ पर ऐप्स लिखा है। अब आपको यहाँ पर जो है मैनेज ऐप्स का ऑप्शन दिखाई देगा तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक कर दोगे मैनेज ऐप्स वाले ऑप्शन पे तो आप देख सकते हो यहाँ पर आपके फ़ोन में जितने भी ऐप्स हो गए ना सारे के सारे ऐप्स आपको यहाँ पर दिखाई देंगे, जैसे कि हमने पहले से ओपन किया था। अब आपको यहाँ पर क्या करना है, अभी आपको यहाँ पर जो है सिंपली सर्च कर देना है या फिर ढूंढ लेना है गूगल play store, क्योंकि हमारा जो play store का ऐप है उसी से हमारा जो google meet का ऐप है वो डाउनलोड नहीं हो रहा। तो हमें यहाँ पर ढूंढ लेना है play store.
तो ये आप देख सकते हो play store का जो हमारा ऐप इन्फॉर्मेशन है ना वो ओपन हो चुका है। अब आपको यहाँ पर क्या करना है, अभी आपको जो सबसे इंपॉर्टेंट सेटिंग है वो करनी है, जो कि है सबसे नीचे की तरफ। ये आप देख सकते हो क्लियर डेटा का ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा होगा। आपको क्या करना है, ये जो क्लियर डेटा का ऑप्शन है इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक कर दोगे क्लियर डेटा वाले ऑप्शन पे तो अभी आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, क्लियर डेटा और क्लियर कैशे। तो आपको क्या करना है, सबसे पहले तो आपको यहाँ पर जो है क्लियर कैशे पे क्लिक कर दे, ओके कर देना है। इससे आपका जो गूगल play store का कैशे है वो क्लियर हो जाएगा। लेकिन अब इसे करने के बाद भी अगर आपका जो ऐप है वो डाउनलोड ना हो तो फिर आपको क्या करना है, सिंपली आपको यहाँ पर जो है क्लियर ऑल डेटा पे क्लिक करके ओके कर देना है। इससे जो है पूरा का पूरा play store का डेटा क्लियर हो जाएगा और डेफिनेटली आपका जो google meet का ऐप है वो डाउनलोड हो जाएगा। तो अभी हम चले जाते हैं play store में और अभी हम यहाँ पर जो है हमारे google meet के ऐप को डाउनलोड कर देते हैं। तो अभी आप यहाँ पर देख सकते हो जैसे ही हम जो है इंस्टॉल वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो अभी हमारे जो google meet का ऐप है ना वो बिल्कुल परफेक्टली डाउनलोड हो रहा है और अभी हमें यहाँ पर जो है परसेंटेज भी दिखाई दे रहा है। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। Thank you so much.